जैसा आप सभी को पता है, अभी नवरात्री चल रहा है, तो आज मैंने बनाई है खास नवरात्री स्पेशल चने दाल की लड्डू। बहुत ही टेस्टी बना था, ऐसा लोग बता रहे थे, क्योंकि ये लड्डू खास मैंने मंदिर के लिए माता रानी का प्रसाद बनाई थी। लड्डू मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से बनाकर बताया, एकदम परफेक्ट नाप के साथ। इससे पहले hello friend, welcome to mini blog. Video थोड़ी लंबी है, पूरा देख लीजिएगा। अगर आप ये पूरा देखेंगे तो आप बहुत कुछ सीख कर जाने वाले हैं। तो अभी चने दाल की लड्डू बनाने के लिए मैंने यहाँ पे पहले से ही रात को ओवरनाइट सोक करने के लिए छोड़ दिया था। ये एक कटोरी है, कोई भी आप कटोरी सेट कर ले या आपके पास मेजरिंग कप हो तो आप उसे ले ले। तो यहाँ पे मेरा एक कटोरी है, मैं बाद में दिखा दूंगी कैसा कटोरी था। अभी क्या है ना कि इसे अच्छी तरह से धो लेंगे, इसमें क्या है ना बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। तो अभी क्या करना है, इसे हमें थोड़ा सा दरदरा पीस लेना है। तो अभी हम एक मिक्सी जार लेंगे और उसमें हम थोड़ा थोड़ा करके ही डालेंगे, एक साथ पूरा ना डालें, जितना जगह हो उससे थोड़ा सा आधा रहने दें, क्योंकि इसे क्या है ना अभी हम बिना पानी के पीसने वाले हैं, तो थोड़ा सा यहाँ पे दिक्कत हो सकता है। तो आप पल्स मोड पे चलाइएगा और बीच बीच में रोक रोक कर देख लीजिएगा और चम्मच की मदद से ना थोड़ा सा मिलाते हुए इसे अच्छे से आप एक दरदरा पीस लीजिएगा। ध्यान रखें यहाँ पे बिल्कुल भी पानी मत डालिएगा, नहीं तो आपका जो लड्डू है थो, थोड़ा सा आपका खराब बन सकता है। तो बस ऐसे आप थोड़ा थोड़ा करके करेंगे ना तो बहुत आसानी से आपका ये दरदरा पिसा जाएगा। बहुत ज़्यादा दरदरा नहीं रखेंगे, आप देख पा रहे होंगे इसी तरह से हमें रखना है। तो हमारा पहला बैच तो हो गया। इसी तरह से जो भी दाल बचा हुआ है उसी तरह से हम इसे पीस लेंगे। बहुत ही सिंपल तरीके से है, आप एक बार देखेंगे तो आप एक बार में ही परफेक्ट लड्डू बनाकर तैयार कर लेंगे। तो बस बाकी सारे चने दाल को भी ऐसे ही पीस कर तैयार कर लेंगे। तो हमारा ये तो हो गया, चना दाल पीस गया है। तो आप देख पा रहे होंगे इसी तरह से बिना पानी डाले भी ये पीसा जाता है अच्छे से। तो आप बस यहाँ पे ये ध्यान जरूर दीजिएगा। तो अभी क्या करेंगे, इसके हम छोटे छोटे टिक्कियाँ टाइप का बना लेंगे, जैसे हम पकौड़ी वगैरह बनाते हैं। तो अभी क्या है ना, क्योंकि प्रसाद के लिए बना रहे हैं तो अभी हम घी में बनाने वाले हैं। आप इसे चाहे तो रिफाइंड तेल में भी बना सकते हैं, पर घी जैसा टेस्ट कैसे आएगा मैं लास्ट में जरूर बताऊंगी। तो अभी फिलहाल क्या करेंगे, अभी घी कढ़ाई में डाल देंगे और इसे हम थोड़ा गर्म करने के लिए रख देंगे। बहुत ज़्यादा हमें गर्म नहीं करना, मीडियम गर्म रखेंगे। तब तक उधर गर्म हो रहा है तब तक इधर हम टिक्कियाँ बना लेते हैं। छोटे छोटे टिक्कियाँ टाइप का बना लेंगे, जैसे हम पकौड़ी वगैरह बनाते हैं ना, तो उसी तरह से टिक्कियाँ बना लेंगे। जितना आपका कढ़ाई में जगह हो उतना ही आप बनाएं, बहुत ज़्यादा इसमें नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके ही बनाएंगे। तो यहाँ पे हमारा इतना टिक्कियाँ तो बन गया है, पाँच छः के लगभग। तो पहले हम यहाँ ना घी को चेक कर लेंगे कि हमारा टेम्परेचर कितना है। बहुत ज़्यादा नहीं रखेंगे, मीडियम गर्म रखेंगे और इसे हम छान लेंगे। मेरे आ, पहले भी वीडियो अपलोड कर रखा है, वो हमारा बेसन से बना हुआ है। अगर आपको वो भी वीडियो की रेसिपी देखनी हो तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगी, आप देख लीजिएगा। वो भी बहुत ही टेस्टी बनता है। पर अभी मैं प्रसाद के लिए बना रही थी तो मैं सोचा कि चलो चने दाल का ही बना लेती हूँ। वैसे बेसन का भी आप बना सकते हैं, बेसन का भी बहुत टेस्टी लगता है। वो थोड़ा बूंदी टाइप का बनाना होगा।
और वहाँ पे क्या है ना, मैंने कोई झारा वारा का यूज नहीं किया, बहुत ही सिंपल तरीके से वो भी बनाकर बताया है, तो आप वो भी वीडियो जाकर चेक कर सकते हैं। तो अभी क्या करेंगे, दो तीन मिनट होने के बाद अलट पलट कर इसे हम सेक लेंगे। और ध्यान रखिए इसे हमें बहुत ज़्यादा लाल नहीं करना है, थोड़ा सा अलट पलट कर हम इसे तीन से चार मिनट तक इसे हम सेक लेंगे। आप देख पा रहे होंगे ये थोड़ा सा हरा हरा जैसा ही रहेगा, बहुत ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करेंगे। पर ये क्या है ना, अंदर तक सिक जाता है अगर आप फ्लेम को मीडियम रखेंगे तो। ध्यान रखें यहाँ पे फ्लेम को बहुत ज़्यादा हाई मत कीजिएगा। हाई करने से क्या होता है ना कि आपका अंदर से ना कच्चा कच्चा सा रह जाएगा और ऊपर से लाल हो जाएगा। तो यहाँ पे मीडियम फ्लेम पे तीन से चार मिनट कीजिएगा, बहुत ज़्यादा नहीं करेंगे। बाकी सारे ऐसे ही टिक्कियाँ को हम छान लेंगे। और आप देख पा रहे होंगे अंदर तक कितने अच्छे से ये सिक गया है। तो ये जब थोड़ा सा ठंडा हो जाए तो छोटे छोटे इसके पीसेस कर लेंगे। और उसके बाद क्या करना है ना, इसे अभी हमें पीसना है वापस से। देखने से लग रहा होगा ऐसा, पर बनाना बहुत ही ईजी है। बस इसे क्या करेंगे हम थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, क्योंकि जितना ठंडा ये रहेगा ना उतना ही अच्छे से आपका ये पाउडर तैयार होगा। बेसिकली अभी हम यहाँ पे बूंदी जैसा बनाना है। तो ये हमारा ठंडा हो चुका था अच्छे से, पूरी तरह से ठंडा ही कर लीजिएगा। अगर आप जल्दी में है तो थोड़ा फ्रिज में रख दीजिएगा, मैंने तो फ्रिज में नहीं रखा था। पर ये ठंडा करने से क्या होगा, आपका मिक्सी भी सेफ रहेगा। और आप देख पा रहे होंगे कितना अच्छे से ये हमारा फाइन पीस गया है। थोड़ा सा अगर आप छुएंगे ना तो जैसे हम सूजी वगैरह छूते हैं ना तो उस तरह का लगता है, पर थोड़ा सा क्या है ना कि अभी मॉइस्चर जैसा है, तो इसे अभी क्या करेंगे ना, थोड़ा सा इसे हमें फिर से भूनना है, जिससे क्या होगा ना, अंदर अगर गलती से थोड़ा बहुत कच्चा रह गया होगा तो अच्छी तरह से ये सिक जाएगा। तो यहाँ पे हम तीन से चार चम्मच घी डालेंगे, छोटी वाली चम्मच से ही मेरा था, ज़्यादा नहीं डालेंगे घी। और इसे क्या करेंगे, अच्छी तरह से इसे भी मीडियम फ्लेम पे हमें इसे पका लेना है। अच्छी तरह से हम लाल कर देंगे। और यहाँ पे अगर हाई करेंगे ना तो आपका जल सकता है, तो ध्यान रखिए इस सारे प्रोसेस में ना हमें फ्लेम को मीडियम ही रखना है। तो अभी क्या करते हैं, हम दूसरे बर्नर पे रख देते हैं, तब तक इधर चाशनी बना लेते हैं। तो ये हमारा वही कटोरी जिससे मैंने चने दाल माप किया था, तो सेम वही कटोरी लेंगे, एक कटोरी चीनी, मतलब जितना आप चना दाल लिए उतना ही आप चीनी ले लें और उसका आधा आप पानी लीजिए, मतलब एक कटोरी चीनी आधे कटोरी पानी। और यहाँ पे थोड़ा सा बाजार जैसा कलर दिखने के लिए मैंने यहाँ पे फूड कलर लिया है, ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहते हैं तो डालिए, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। थोड़ा सा येलो टाइप पे लगेगा पर कोई दिक्कत नहीं है, पर मैं थोड़ा सा देखने से अच्छा लगे इसलिए मैंने डाल दिया। और यहाँ पे क्या करेंगे, इलायची पाउडर डालेंगे आधे चम्मच, छोटी वाली चम्मच से, और एक चम्मच लेंगे नींबू का जूस। नींबू का जूस डालने से होता क्या है कि जैसे जब हम लड्डू बनाएंगे ना तो थोड़ा सा क्रिस्टल टाइप का नहीं लगेगा, सफेद सफेद नहीं लगेगा लड्डू के ऊपर, और थोड़ा सा सॉफ्ट भी बनेगा। तो अभी क्या है ना, हमें ये चाशनी को चिपचिपी सी बनानी है, थोड़ा सा जब चिपचिपा सा लगने लगे ना तभी आप गैस को बंद कर दें। और यहाँ पे कोई तार वार चेक नहीं करना है, बस अभी क्या करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये भी हमारा अच्छे से भून गया है।
आप लास्ट में देखेंगे ना तो थोड़ा सा भरभरा सा हो जाता है, जैसे हम सूजी वगैरह देखते हैं ना उस तरह का लगेगा और एकदम परफेक्ट कलर भी लगेगा अगर आप फ्लेम पे मीडियम करके भूनेंगे तो। देखिए बिल्कुल भी जला नहीं है और बहुत अच्छे से ये सीख गया है। तो अभी इसी स्टेज पे क्या करेंगे, चाशनी को इसी में हम कढ़ाई में डाल देंगे, या फिर आप चाशनी अगर बड़े बर्तन में किए हो तो आप इस मिश्रण को आप चाशनी में भी डाल सकते हैं, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। बस अभी क्या करेंगे, फ्लेम मीडियम रख करके इसे हम एक से दो मिनट तक इसे अच्छी तरह से मिलाते हुए बस सुखा लेंगे। यहाँ पे क्या है ना, बहुत ज्यादा हमें पकाना नहीं है। अगर आप जब पीसे होंगे तो बहुत अच्छे से आपका दरदरा पीसा गया होगा ना तो सही है। अगर आप बहुत ज्यादा मोटा मोटा चंक्स छोड़ दिए होंगे तो आप क्या है ना, पहले आप उसे छान लीजिएगा। तो अभी क्या है ना, इसे आप देख पा रहे होंगे दो से तीन मिनट में ही ना आपका पूरा चाशनी सूख जाएगा। और यहाँ पे ध्यान रखना है कि फ्लेम को मीडियम ही रखेंगे, हाई नहीं कीजिएगा, नहीं तो आपका चाशनी सूख जाएगा और अंदर से अच्छे से पकेगा भी नहीं। तो अभी क्या है, इसी स्टेज पे हम गैस को बंद कर देंगे और आप देख पा रहे होंगे बिल्कुल नहीं है पर थोड़ा सा मॉइस्चर टाइप का है। तो इसी स्टेज पे अभी क्या करेंगे, मगज डालेंगे दो से तीन चम्मच और यहाँ पे दो से तीन चम्मच हम हनी लेंगे। हनी डालने से होता क्या है ना, बहुत ज्यादा सॉफ्ट बनता है। आप कोई सा भी हनी ले सकते हैं, किसी भी ब्रांड का, कोई दिक्कत नहीं है। बस इसे क्या करेंगे, अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसे हम ढक कर दस से पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे, क्योंकि अभी क्या है ना बहुत ज्यादा गर्म है। तो अभी हमें इसे दस से पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देते हैं। आप चाहे तो और ज्यादा टाइम के लिए छोड़ सकते हैं, पर मुझे जल्दी है, मंदिर भी जाना है। तो आप देख पा रहे होंगे दस से पंद्रह मिनट में ही बहुत अच्छे से ये सेट हो गया है। अब ये मिश्रण बिल्कुल तैयार है लड्डू बनाने के लिए। तो अभी हम लड्डू बनाने के लिए क्या करेंगे, पहले हाथों पे थोड़ा सा हम घी लगा लेंगे, जिससे क्या होगा थोड़ा बहुत भी चिपकेगा नहीं। और अभी क्या करेंगे, आप अपने मनपसंद साइज में आप इसे लड्डू तैयार कर लें। आप जो भी साइज का रखना चाहते हैं उस तरह का आप बना लें। बहुत आसानी से यह लड्डू बनकर तैयार हो जाता है, बिल्कुल मार्केट जैसा लगता है। ये थोड़ा सा मगज डालने से ना थोड़ा सा अच्छा लगता है देखने से। हो तो डालिए, नहीं तो इसे आप स्किप कर सकते हैं, पर थोड़ा सा डालने से ना देखने से अच्छा लगता है। बस अभी क्या करेंगे, बाकी सारे इसी तरह से हम लड्डुओं को तैयार कर लेंगे। तो है ना बिल्कुल आसान लड्डू बनाना। आप इस तरह से बनाइए। मैं आपको एक बार तोड़ करके भी दिखा देती हूँ, एक ही तोड़ूंगी <laughs> क्योंकि अभी मुझे मंदिर लेकर जाना है। तो आप देख पा रहे होंगे अंदर से भी कितना अच्छे से एकदम सॉफ्ट बनकर तैयार हुआ है लड्डू, और देखने से भी आपको समझ में आ रहा होगा बहुत ही टेस्टी वाकई में बना था। तो I hope आपको ये लड्डू अच्छी लगी हो। तो चलिए अभी तो मैं जाने वाली हूँ मंदिर, फटाफट चलती हूँ। और मंदिर में मैंने बहुत मतलब बहुत मजे करी <laughs> और आप लोग कैसे सेलिब्रेट करते हैं ज़रूर बताइएगा। और अभी क्या नवरात्रा भी चल रहा है, तो आप ये लड्डू बनाएं और आप चाहे तो आप इसे कभी भी बना सकते हैं। अगर आपको कभी मीठा खाने का मन करे या फिर किसी भी व्रत में आप इस लड्डू को बनाकर खा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही। I hope आपको आज की मिनी ब्लॉग की रेसिपी, मिनी ब्लॉग अच्छी लगी हो। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और अगर आप पहली बार चैनल पे आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो अभी के लिए बाय बाय।